हेलो स्टूडेंट्स, आज operator की इस कड़ी में आज फिर हम लोग देखेंगे जितने तरह के जो operator हम लोग ने पहले से पढ़ा वो सब के सब, ठीक है, ऑपरेटर्स अकॉर्डिंग टू ऑपरेशंस थे। कहने का मतलब है कि हम लोग शुरू में ही जब operator टाइप ऑफ ऑपरेटर्स पढ़ रहे थे उसी समय या समझ रहे थे उसी समय, ठीक है, डिस्कस हम लोग किए थे कि ऑपरेटर्स, ठीक है, दो तरीके से क्लासिफाई किया जाता है। एक जो होता है वो अकॉर्डिंग टू ऑपरेशन होते हैं और दूसरा होता है अकॉर्डिंग टू ऑपरेंट्स। तो अकॉर्डिंग टू ऑपरेशंस हम लोगों ने, ठीक है, assignment operator, arithmetic operator, increment decrement operator, relational operator, logical operator और बीट वाइज operator, इतने सारे ऑपरेटर्स पर हम लोग बात कर चुके हैं, समझ चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, आज हम लोग देखेंगे अकॉर्डिंग टू ऑपरेंट्स, मतलब ऑपरेंट के अनुसार जो operator हम लोग इस्तेमाल करते हैं वो कितने वैल्यू पर काम करता है, एक वैल्यू पे काम करता है, दो वैल्यू पर काम करता है या तीन वैल्यू पे काम करता है, है ना। तो इस तरह के जो ऑपरेंट्स हैं उसके अनुसार से ऑपरेंट कितने इस्तेमाल कोई operator करता है, ठीक है, अपने के ऑपरेशन में, उसके अनुसार से, ठीक है, ऑपरेटर्स कितने प्रकार के होते हैं वो आज देखेंगे। तो according to operands, according to operands, ठीक है, अगर बात करते हैं कि टाइप्स ऑफ ऑपरेटर्स का, तो उसमें, ठीक है, पहला operator जिसको बोला जाता है यूनरी, दूसरा बाइनरी और तीसरा टर्नरी। ठीक है, तो ये हो गया टाइप्स ऑफ ऑपरेटर्स, है ना, types of operators according to operands, types of operators according to operands, ये हमारा क्लासिफिकेशन का दूसरा तरीका है, ठीक है, जिसमें, ठीक है, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, ठीक है, यूनरी operator का। यूनरी operator का मतलब ये हुआ कि वैसा operator जो अपने ऑपरेशन के लिए सिर्फ एक ऑपरेंट, एक वेरिएबल का इस्तेमाल करता हो, तो अभी तक हम लोग types of operators according to operation जो समझ रहे थे उसमें ढेर सारा operator हम लोग देखे, उसमें से वो सारे ऑपरेटर्स इसके अंतर्गत आएंगे यूनरी के अंतर्गत, जो सिर्फ एक वेरिएबल पर काम करता हो, अपने ऑपरेशन को परफॉर्म करता हो। तो इस यूनरी operator, ठीक है, का डिफिनीशन क्या होगा? तो डिफिनीशन कुछ इस तरह से होगा कि वैसे operator, those operators which perform its या their operation, ठीक है, and uses only one operand. मतलब जो अपने ऑपरेशंस के लिए सिर्फ एक ऑपरेंड, एक वेरिएबल का इस्तेमाल करता हो। तो इसके अंतर्गत हम लोग जो अभी तक जितने, ठीक है, ऑपरेटर्स पढ़े, अब उसमें ध्यान देते हैं कि कौन कौन सा ऐसा है जो एक ऑपरेंड पे काम करता है। तो उसमें हम लोग देखेंगे इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट operator, ठीक है। इसके साथ सिर्फ एक ही वेरिएबल इस्तेमाल किया जाता है, दो वेरिएबल नहीं। जैसे हम लोग इसके एग्जाम्पल में पहले भी देखे थे, ऐसे या ऐसे लिखते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए एक ही ऑपरेंड, एक ही वेरिएबल का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ये, ठीक है, operator यूनरी के अंतर्गत आएंगे, ठीक है। इसी तरह से ये भी है, माइनस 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 भी इस तरह से लिखते हैं, ऐसे एक ही देखिए वेरिएबल का इस्तेमाल हो रहा है। इसी तरह से चाहे ऐसे भी लिखते हो तो भी एक ही वेरिएबल का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो इस तरह से ये भी operator एक ही ऑपरेंड पर काम करता हो, अपने ऑपरेशन को परफॉर्म कराता है, इस वजह से, ठीक है, ये दोनों, ठीक, यूनरी के अंतर्गत आएंगे, ठीक है, ठीक है। इसके अलावा और फिर सोचते हैं कि इतने सारे operator जो हम लोग ने डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस में पढ़े, और कौन हो सकता है जिसमें कि एक ही, ठीक है, वेरिएबल, एक ही ऑपरेंड इस्तेमाल किया जाता है। तो फिर देखेंगे, ठीक है, इसी में लॉजिकल operator में एक नॉट होता है, ठीक है। ये not operator में भी, ठीक है, एक ही साइड, दोनों साइड नहीं है ना। जैसे हम लोग लिखते हैं ऐसे is greater than B, तो ये हो गया क्या, एक ही साइड, या और भी कुछ, ठीक है, इस्तेमाल करना चाहते हो तो कर सकते हैं। तो ये भी है ना आपका आ जाता है, ठीक है, यूनरी operator के अंतर्गत। इसके बाद नेक्स्ट बीट बैच operator में हम लोग देखते हैं ये कंप्लीमेंट operator. कंप्लीमेंट operator, ठीक है, जिसका डिस्कशन हम लोग लास्ट क्लास में किए थे, वहां भी एक ही साइड, ठीक है, इस तरह से, ठीक है, ऑपरेंड का इस्तेमाल किया जाता है, वेरिएबल का इस्तेमाल किया जाता है।
तो इतने सारे, ठीक है, जो हम लोगों ने operator देखे उसमें से कुछ सेलेक्टेड, ठीक है, ऑपरेटर्स यूनरी के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि उसमें एक ही, ठीक है, ऑपरेंड, एक ही वेरिएबल का इस्तेमाल किया जाता है। मगर दो ऑपरेटर्स और हैं जो भी कभी कभी यूनरी की तरह व्यवहार करते हैं, उनका बिहेव यूनरी का ही होता है। जैसे इसमें आते हैं प्लस, ये हमेशा नहीं, जब एडिशन करने का काम करेगा, जब जोड़ने का काम करेगा, तब वहां पर इसका बिहेव यूनरी का नहीं होगा। मगर जब ये किसी नंबर को, ठीक है, पॉजिटिव शो कराना होता है, जैसे +5 है ना, ठीक है, पॉजिटिव नंबर है +10, नंबर को साइन के साथ पॉजिटिव डिस्प्ले कराने के लिए जब हम लोग इस्तेमाल करते हैं तो यहां पर, ठीक है, ये प्लस operator भी यूनरी के तरह ही, ठीक है, बिहेव करता है। इसी तरह से हम निगेटिव नंबर लिखते हैं, जैसे -5, -11, -10, इस तरह से। तो इस सिचुएशन में अगर हम देखेंगे, ठीक है, जहां पर घटाने का काम नहीं हो रहा हो, बल्कि, ठीक है, पॉजिटिव निगेटिव शो कराने का काम कर रहा हो, तो इस तरह से पॉजिटिव नंबर को पॉजिटिव, है ना, पॉजिटिव नंबर को अगर साइन के साथ डिस्प्ले करेंगे तो यहां पर ये प्लस यूनरी operator की तरह बिहेव करेगा। और इसी तरह से निगेटिव नंबर जब लिखते हैं तो वहां माइनस जो सिंबल होता है वो यूनरी की तरह बिहेव करता है। तो प्लस और माइनस भी, ठीक है, यूनरी के अंतर्गत आते हैं, लेकिन कभी कभी आते हैं अपने सिचुएशन, अपने ऑपरेशन के अनुसार। हमेशा ये यूनरी वाला बिहेवियर नहीं रखते, यूनरी की तरह हमेशा ये बिहेव नहीं करते। तो इस तरह से इतने सारे ऑपरेटर्स को हम यूनरी के अंतर्गत समझ सकते हैं, मान सकते हैं। क्लियर? ठीक। इसके बाद आते हैं हम लोग बाइनरी में। ठीक है, जब हम बाइनरी की बात करेंगे, ठीक है, बाइनरी, इस बाइनरी operator में यूनरी को अगर हटा देते हैं तो फिर बाकी सारे ऑपरेटर्स, ठीक है, जो अभी तक हम लोगों ने पढ़ा था वो सब के सब बाइनरी के अंतर्गत ही आते हैं। और उस बाइनरी में प्लस माइनस भी आएगा। जब हम, ठीक है, इस प्लस माइनस को, ठीक है, इस तरह से एडिशन का काम करवाते हैं, इस तरह से सब्ट्रैक्शन का काम करवाते हैं, तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि बाइनरी operator का जो डिफिनीशन होगा वो ठीक है, हमेशा दो ऑपरेंड पे काम करता है। इसके ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए दो वैल्यू चाहिए, दो ऑपरेंड चाहिए। जैसे ये देखिए, एक ये हो गया, एक ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, इसके लिए दो वैल्यू, इसके लिए भी दो वैल्यू। तो इस तरह से, ठीक है, बाइनरी operator, ठीक है, हमेशा दो वैल्यू पे काम करते हैं, दो ऑपरेंड पे काम करते हैं, दो वेरिएबल पे काम करते हैं, और वैसे सारे ऑपरेटर्स, ठीक है, बाइनरी ऑपरेटर्स कहलाएंगे, ठीक है। और यूनरी को अगर हटा दिया जाए तो बाकी सारे बचे हुए ऑपरेटर्स, ठीक है, बाइनरी ही, ठीक है, अक्सर होते हैं, ठीक। लेकिन ये प्लस और ये माइनस की बात करेंगे तो ये यूनरी और बाइनरी दोनों के अंतर्गत आते हैं। क्यों? कि ये अपने ऑपरेशन के अनुसार से इनका बाइनरी और यूनरी वाला बिहेवियर दिखता है, है ना। जब एडिशन सब्ट्रैक्शन करते हैं तो ये 100% बाइनरी operator ही होते हैं और इनका बिहेव ही बताता है कि ये बाइनरी है। तो इस तरह से हो गया। इसी तरह से और भी जो ऑपरेटर्स हैं, है ना, चाहे वो ये हो, चाहे ये हो, इधर ये, इधर ये, तो बाकी जितने भी सारे के सारे ऑपरेटर्स हैं उसमें हम लोग अगर ध्यान से देखेंगे तो लेफ्ट और राइट दोनों साइड, ठीक है, वेरिएबल्स या वैल्यू की जरूरत उसको होती है। और इसकी वजह से क्योंकि दो ऑपरेंड्स हो जाते हैं उसके इस्तेमाल करने में, ऑपरेशन को परफॉर्म करने में, इसकी वजह से ये operator, ठीक है, बाइनरी कहलाएंगे। क्लियर है? तो यूनरी वाले operator को छोड़ देते हैं, ये तो खैर यूनरी बाइनरी दोनों में आते हैं, है ना। इसके अलावा यूनरी वाले operator को हटा दें तो बाकी जितने सारे हम लोगों ने, ठीक है, ऑपरेटर्स अभी तक देखे, है ना, बहुत सारे ऑपरेटर्स जो हम लोगों ने अकॉर्डिंग टू ऑपरेशन देखा, सारा का सारा operator तो समझे, वो सब के सब, ठीक है, बाइनरी operator होंगे। सिर्फ ये इसको, ये यूनरी और ये और प्लस प्लस और माइनस माइनस, प्लस प्लस और माइनस माइनस, ये सबको हटा दें, टोटल ऑपरेटर्स जो हम लोगों ने पढ़े थे, तो बाकी जो बच गए वो सब के सब, ठीक है, बाइनरी कहलाएंगे। ये भी बाइनरी कहलाएंगे, लेकिन इसका दो रोल होता है, यूनरी में भी बाइनरी में भी, ऑपरेशन पर डिपेंड करता है, ठीक। तो ये हम लोगों ने बाइनरी operator के बारे में समझा। बाइनरी operator का डेफिनेशन फिर से हम लोग समझेंगे कि वैसा operator जो अपने ऑपरेशन को परफॉर्म कराने के लिए दो ऑपरेंट्स, दो वेरिएबल या दो वैल्यू पर काम करता हो, ठीक है, क्लियर। अब हम लोग आते हैं टर्नरी में।
Ternary operator. Ternary operator हमेशा तीन ऑपरेंड पे काम करता है, इसके लिए तीन ऑपरेंड की जरूरत होती है। और ये भी हम लोग C, C++ में, ठीक है, देखेंगे, जो और दूसरे जैसे मैथमेटिक्स वगैरह में इस तरह की चीजें नहीं होता, ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में ही होते हैं। तो C, C++ में हम लोग इसको अक्सर देखेंगे, और भी लैंग्वेज में भी होता है, लेकिन अभी हम लोग C++ में देखेंगे है ना, टर्नरी operator में, जिसका सिंबल होता है इस तरह से, क्वेश्चन मार्क और कॉलन का साइन, इस तरह का, ठीक है। यहां पर पहला ऑपरेंड होता है जो कि कंडीशन को बताता है, और जब ये कंडीशन ट्रू होते हैं तो ये वाला एरिया ट्रू पार्ट को एग्जीक्यूट करता है, ये अगर ट्रू रहा तो, और ये वाला एरिया फॉल्स पार्ट को एग्जीक्यूट करता है। कहने का मतलब है कि ये हो गया पहला, ठीक है, ऑपरेंड, ये हो गया दूसरा ऑपरेंड और ये हो गया तीसरा ऑपरेंड, है ना। ऐसे देखने से ये क्लियर नहीं होगा कि भाई ये तीन ऑपरेंड वाला टर्नरी operator कैसे काम करेगा और ट्रू क्या है, फॉल्स क्या है, कंडीशन क्या है, है ना। तो इसको हम लोग एग्जाम्पल द्वारा समझेंगे। तो पहले डिफिनीशन क्या इसका मानेंगे, डिफिनीशन कैसे समझेंगे, तो डिफिनीशन ऐसे समझेंगे कि वैसा operator जो अपने ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए, ठीक है, तीन ऑपरेंड का इस्तेमाल करता हो, ठीक है, वो टर्नरी operator कहलाता है, ठीक। और ये टर्नरी operator में पहला जो ऑपरेंड होगा कंडीशन होगा, दूसरा जो ऑपरेंड होगा वो ट्रू के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, मतलब ये कंडीशन अगर ट्रू होगा तो ये वाला ऑपरेंड का ऑपरेशन परफॉर्म होगा, अदरवाइज ये कंडीशन फॉल्स होगा तो ये वाला ऑपरेंड काम करेगा, ठीक है। इस तरह से तीन ऑपरेंड हुए। अब इस चीज को हम डिटेल में एग्जाम्पल द्वारा समझेंगे। जैसे अगर हम इस तरह से लिखे a equal to 10 और फिर लिख रहे हैं b equal to 12 और फिर लिखे टर्नरी operator का इस्तेमाल करते हुए, ठीक है, c equal to a is greater than b और उसके बाद ऐसे then a, उसके बाद ऐसे then b, ऐसे, है ना। तो अब देखेंगे, ठीक है, ये जो देख रहे हैं ये, ठीक, ये हो गया आपका ये, ठीक, ये देख रहे हैं कंडीशन, ये हो गया ये देख रहे हैं ये हो गया ट्रू और ये हो गया फॉल्स वाला जगह, ठीक है, मतलब A is greater than B, that is called condition, वो कंडीशन है ना कहलाता है। यहाँ पर कंडीशन लिखे गए, अगर ये कंडीशन आपका सही है तो ये वाला पार्ट है ना एग्जीक्यूट होगा, मतलब ठीक है ये A का वैल्यू इधर स्टोर होगा। अदरवाइज ठीक है अगर ये वाला कंडीशन फॉल्स होगा तो फॉल्स पार्ट ये हो गया। तो इसको अगर हम छोटा से लिखें कंडीशन, ये ट्रू और ये फॉल्स समझने के लिए तो और क्लियर होगा, है ना। तो इसमें अगर हम इसके वैल्यू को देखें, जांचें, ठीक है, तो ए का वैल्यू 10 है तो ये 10 हो गया, ये हो गया आपका 12, ठीक, तो 10 और ये हो गया 12, 10 is greater than 12 that is wrong, जो कि फॉल्स है, है ना, कि 10 12 से बड़ा नहीं होता, जबकि होना चाहिए था बड़ा तब ट्रू होता। इसका मतलब है कि ये इस पार्ट को एग्जीक्यूट करेगा और इस तरह से b का वैल्यू ठीक है इसमें स्टोर होगा और इस तरह से c का वैल्यू मिल जाएगा हमको 12। तो ये टर्नरी operator कुछ इस तरह से काम करता है। इसी में अगर हम ठीक है वैल्यू को बदल दें, अगर हम इसको कर दें ऐसे 110, है ना, तब फिर क्या होगा, तब फिर ये हो जाएगा 110, ए का वैल्यू हो जाएगा 110 is greater than 12, सही हो जाएगा। जब ये कंडीशन सही हो गया, ठीक है, तो अब ये वाला पार्ट, ये पार्ट जो देख रहे हैं ये ट्रू पार्ट है, ये एग्जीक्यूट होगा और इस तरह से ठीक है ये वाला अब नहीं होगा, अब ये वाला स्टोर होगा सी में और इस तरह से सी का वैल्यू हो जाएगा ठीक है 110। और इस तरह से हम इसका इस्तेमाल करके 2 नंबर में ग्रेटेस्ट को निकाल लिए, है ना। तो ऐसे ये टर्नरी operator ठीक है काम करता है। क्लियर। तो ये हो गए तीन प्रकार के ठीक है ऑपरेटर्स अकॉर्डिंग टू ऑपरेंड्स, मतलब जितने सारे ऑपरेटर्स हम लोग ने पढ़ा था वो सबको अगर ऑपरेंड के अनुसार से कि कौन सा operator कितने ऑपरेंड पे काम करता है इसके अनुसार से अगर हम क्लासिफाई करें तो यूनरी, बाइनरी, टर्नरी तीन प्रकार के होंगे, ठीक है। यूनरी में हम लोग समझ गए, ठीक है, इंक्रीमेंट operator है, डिक्रीमेंट operator है, ठीक है, not operator है, कॉम्प्लीमेंट operator है और कभी कभी प्लस और माइनस operator भी है, ठीक। बाइनरी इसके अलावा जो बच गए सबके सब बाइनरी operator हो गए और टर्नरी तीन ऑपरेंड पे काम करने वाले वो हो गए, ये हो गया आपका टर्नरी operator, ठीक है। तो आप लोग टर्नरी operator में यहाँ पर जो देख रहे हैं कि 2 नंबर जो वैल्यू दिया हुआ है उसको इस तरह से 2 नंबर में ग्रेटेस्ट आप निकालते हैं, है ना। पहला में इस तरह से कंडीशन लगाते हैं, कंडीशन सही होगा तो ये एग्जीक्यूट होगा, अदरवाइज ये एग्जीक्यूट होगा। तो ये वाला जो एरिया होता है हमेशा ट्रू के लिए होता है, कंडीशन ट्रू होगा तब ये एग्जीक्यूट होगा, और ये वाला एरिया फॉल्स के लिए होता है, कंडीशन फॉल्स होगा तब ये एग्जीक्यूट होगा। तो आप लोग ठीक है आप लोगों को एक वर्क दे रहे हैं कि आप लोग, ठीक है, चाहे तो बना सकते हैं, ये तो 2 नंबर में ग्रेटेस्ट है, आपको 3 नंबर लेना है, ए और बी और सी, इसमें कुछ कुछ वैल्यू रख देना है, जो भी वैल्यू हो, जैसे 10 है, 12 है, 13 हो या कुछ और हो, है ना, ठीक है। और इसी का इस्तेमाल करते हुए एक साथ, ठीक है, तीनों में से ग्रेटेस्ट निकालना है, 3 वेरिएबल लेना है, तीनों में ग्रेटेस्ट निकालना है और उस तरह के, ठीक है, आपको स्टेटमेंट लिखने हैं। ये 2 नंबर में ग्रेटेस्ट निकालने वाला टर्नरी operator का इस्तेमाल करता हुआ स्टेटमेंट था। इसी तरह से आप 3 नंबर में ग्रेटेस्ट निकालने वाला, ठीक है, टर्नरी operator इस्तेमाल करते हुए स्टेटमेंट लिखने की कोशिश करेंगे। ओके, तो इस तरह से operator का जो क्लासेस चल रहे थे वो operator, ठीक है, आज कंप्लीट हो रहे हैं, है ना। Thank you, धन्यवाद।